इस वीडियो में मैं आपको जो बाते बताने वाला हूँ वो आपको धर्म पाखंड और अंध विश्वासों से दूड हटा कर विज्ञानवादी तर्कवादी सोच दे सकती है तो इसलिए इस वीडियो को पूरा घ्रान से जरूर सुनियेगा आपने देखा होगा कि ये जितने भी अक्षर हैं ये जितने भी ये लेटर्स हैं ये जितने भी अक्षर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये सब इनसान ने बनाए हैं और सबसे बड़ी बात ये है कि इनी शब्दों में से ही भगवान को भगवान का नाम दिया गया है जिसे सब भगवान बोलते हैं इससे ये साफ जाहिर होता है कि भगवान ने अपना नाम खुद नहीं रखा है भगवान का जो नाम है वह इंसान ने रखा है यहां तक कि भगवान धरती पाल कर नहीं निकलते हैं उनकी मूर्ति को भी इंसान नहीं बनाया है भगवान नाम भी दिया है जो भी किया है सब इंसान ने किया है तो भगवान ने क्या किया है कौन है भगवान भगवान को हम कैसे माने कि ये है भगवान है क्योंकि भगवान को बनाने वाले और भगवान को नाम देने वाले तो हम इनसान ही है भगवान ने कुछ खुद से नहीं किया जो किया इनसान ने किया विज्ञान भगवान को नहीं मानता क्योंकि भगवान ने ऐसा कुछ किया ही नहीं है जिससे हम उसे मानें कि वो भगवान है देश भर में बहुत सारे मंदिर हैं वहाँ पर हर एक तरह के लोग आते हैं दूर दूर से दर्शन करने के लिए और अपनी इच्छा अनुसार पचाच सो दो सो पान सो हजार दस हजार चढ़ा कर कहते हैं मैंने इतना दान किया मैंने उतना दान किया लेकिन एक बात आप सोच करके देखिए क्या भगवान के नाम पर चढ़ाई गई रकम भगवान की जेब में जाती है क्या भगवान ने कभी आपसे कहा कि आप मेरे मंदिर में आईए क्या भगवान ने आपसे कभी पैसे मांगे क्या भगवान ने कभी आप से कहा कि मेरी पूजा करने के लिए आप सिर्फ मंदिर में आईए क्या भगवान ने कहा मेरे लिए अगरबत्ती लेकर आना क्या मेरे लिए पूल लेकर के आना मेरे लिए पैसे लेकर के आना मुझे पैसे की जरूरत है मैं आप से ही पूछ रहा हूँ आप जो आप वीडियो देख रहे हैं ना मैं आप से ही पूछ रहा हूँ क्या भगवान ने कभी किसी से ऐसी बाते की है क्या भगवान आज तक किसी से कुछ मांगा है कहां सुना है आपने कहीं देखा है आज तक बहुत सारे लोग बोलते हैं मैंने मननत मांगी थी मेरी मननत पूरी हो गई यह काम हो गया मेरा वह काम हो गया मेरी यह मननत पूरी हो गई मेरा वो काम हो गया लेकिन मैं आपसे पूछता हूँ जो आपका काम हो गया क्या भगवान खुद आकर के किया मैं आप से पूछना चाहता हूँ अपने दिमाग और दिल पर हाथ रखकर मुझे बताईए कि जो काम आपका हुआ है क्या भगवान ने या खुदा ने खुद आकर के किया है या फिर तुम्हारी मेहनत और तुम्हारी लगन से पूरा हुआ है या फिर तुम्हारी कठिन परिश्रम से तुम्हारा काम पूरा हुआ है भाईयो दुनिया बहुत आगे निकल गई है अब मन से अपने अंदर से भगवान नाम का जो डर है उसे निकालो बस बहुत हो गया भ्रामनों की जूटी तस्वीर को मिटाओ जो सिर्फ उन्होंने अपने स्वार्थ के लिए बनाई है इस बात को पॉइंट आउट कीजिए जो सिर्फ उन्होंने अपने निजी स्वार्थ के लिए बनाई है मैं आप सभी लोगों से कहना चाहता हूँ मेरे सभी साथियों से कहना चाहता हूँ कि अंध विश्वास भगाओ अपने आपको बचाओ देवताओ ने सिर्फ राक्षशो को ही हराया है मुगलो और अंग्रेजो को क्यों नहीं हराया जो कि हमारे इंसानी जिन्दिकी के लिए बहुत बड़े अभिशाप थे महीशाशुर को मार कर दुर्गा देवी कहलाई और बलातकारियो को मारने वाली फूलन देवी ढाकू क्यों कहलाई पहले तो धड़ा-धड़ अवतार जर्म लेते थे शिक्षा का युग आते ही अवतारों की नस्पंदी क्यों हो गई कोई पैदा क्यों नहीं हो रहा है नया भगवान या कोई नई शक्ती जर्म क्यों नहीं ले रही है इस बात को आप समझिये कि आस्था ही अंदविश्वास की जिन्नी है आस्था मूत्र आपको पिला रही है और नारियल का शुद्ध पानी फिक्वा रही है भारत दुनिया का इकलोता देश है जहां मिट्टी की मूर्ती को देवी कहकर कपड़ा पहनाया जाता है और जिन्दा ओरत को नंगा करके घुमाया जाता है अफसोस इन बातों का नहीं कि धर्म का धंदा हो रहा है बलकि अफसोस तो इस बात का है कि दोस्तों आज की देट में पारा लिखा भी अंदा हो रहा है पिताजी का तो पता नहीं और माताजी की जैजै वारे अंदबहतों नो दिन मिट्टी की मूर्ती के लिए भूके नंगे रह लेंगे लेकिन जिस मा ने नो मह पेट में पाला उसके लिए भी कभी नो दिन भूके रह को लिखाओ मानसिक गुलाम क्या होते हैं इस बात को समझे एडिसन ने बल्भ बनाया ये सारी दुनिया जानती है भारत भी जानता है लेकिन ब्रह्मा ने दुनिया बनाई ये केवल भारत ही जानता है और भारत के भी सिर्फ कुछ चुनिंदा लोग ही जानते हैं और खूब जोरो से सिसका पचार करते हैं और हम जैसे मध्यमवर्गी गरीव मेहनत का श्लोग इन बातों में फस जाते हैं ये रॉंग नंबर है भाया ये रॉंग नंबर है महसूस किया है उस जलते हुए रावन का दुख जो सामने खड़ी भीड से बार बार पूछ रहा है आप में से राम कोन है आप में से राम कोन है पूरी दुनिया में भारत एक ही देश है जहां लहसून प्याज खाने से पाप लगता है पाप एक सबजी को खाने में दलाली रिश्वत हराम की कमाई खाने से पाप नहीं लगता लेकिन लहसुन प्याज खाने से पाप लगता है तो मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि दिमाग की बत्ती जलाओ और अंध विश्वास भगाओ इस देश में अंध विश्वास और पाखंड और ये धर्मवाद इतना जादा है यही एक कारण है कि चाइना या चाइना जैसे विक्सित देश हमें कभी भी आँख दिखा कर चले जाते हैं अगर हमारा देश भी टेकनलोजी में साइन्स की तरफ आगे बढ़ रहा होता नॉलिज एजुकेशन पर आगे बढ़ रहा होता फैक्ट्स एंड टुथ के बेस पर आगे बढ़ रहा होता तो शायद आज हमारा इंडिया भी डेवलेब्ड होता लेकिन नहीं हमारे देश के कुछ चुनिंदा लोग जो ब्रहमाण जो पंडित जिने बलाया जाता है या और धर्म के जो सरवोच जो लोग होते हैं वो बेबगूफ लोगों को बनाय जा रहे हैं जो आम जनता है जो महनतकश लोग हैं तो मैं बस लास्ट में इतनी बात कहूंगा कि अपने दिमाग की बत्ति जलाओ सोच विचार करो और अंद विश्वास और पाखंड इस देश से मिटाओ ताकि ये देश अंद विश्वास पाखंडवाद मुक्त भारत बन सके और ये देश विकास सील देश बन सके और या विक्सित देश बन सके